तो मोना लिशा गुड़ीवनिंग सुभेंदू अमित चलो जी स्टार्ट कर राहूल गुड़ीवनिंग आज जल्दी नहीं है आज बिलकुल राइट टाइम पर है और वजह यह है कि हमको आज रिप्लेस्मेंट खतम करना है टार्गेट है रिप्लेस्मेंट खतम करना पिछली क्लास में हम लोगों ने एक एक एक्जामपल किया था और एक्जामपल के अलावा कुछ कोश्चन्स भी बनाए थे कुछ कोश्चन्स भी बनाए थे और कुछ होमवक भी दिया था मैंने क्या मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूं कि homework हो गया है हाँ जल्दी नहीं है दो मिनट जल्दी आपको लग रहा है आप अपनी घड़ी ठीक कर लीजिए सर एक काम करते हैं जब तक और भी बच्चे आ जाते हैं पुड़ी बहुत बाते लिख लेते हैं यस सभी का हो वक हो गया है बहुत अच्छी वा तू जो पढ़ रहते हैं वो पढ़ दिया हम प्लेस्मेंट रिप्लेस्मेंट डिसीजन पर कुछ पढ़ा नहीं था रिप्लेस्मेंट पर कुछ लिखा नहीं था सौरी एक बर थोड़ी बहुत बाते लिख लेते हैं क्योंकि लिखा होना चाहिए कि रिप्लेस्मेंट में हमने क्या पढ़ा था क्योंकि हम लोगों को अप्टिमल रिप्लेस्मेंट साइकल पढ़नाच और उसके विश्वास नहीं हो रहा है एएफेम में हमारे निव श्टेडी मटेरियल में चार कोश्चन्स दे रखे हैं और टार्गेट यह है कि दो कोश्चन्स हम साथ में बनाएंगे और आज ही क्लास में मैं आपको दो कोश्चन होम वक दे दूँगा हाँ मेन टार्गेट बना कर आया है कि क्या क्या करना है तो पहले रिप्लेस्मेंट के विशे में कुछ लिख लेते हैं वेनेवर पुड़ी बहुत बाते लिखना है वेनेवर ओल्ड मसीन इस इन वर्किंग कंडिशन ऐसा नहीं है देविदर आज भी दो ही घंडे की एकलास होगे रिप्लेस्मेंट हो जाए रिप्लेस्मेंट हमको खतम करना टार्गेटी है ऐसा नहीं है कि हमारी जो ओल्ड मशीन है वो खतम हो चुकी है ओल्ड मशीन हमने खरीदा मशीन खरीदा था ओल्ड हो चुकी है पर आगे भी चल सकती है, बात हुई थी कल, यह ओरिजिनल लाइब थी 10 साल, 4 years हो चुका था, अभी भी 6 years बागी था, तो old machine working condition में है, एक ऐसा भी आता problem जिसमें old machine खतम हो चुकी है, ठीक है, तो मैंने लिखा whenever old machine is working condition, but new machine with better technology is available in market in this situation decision is taken whether old machine should be replaced or not हमें यह decide करना कि old machine को replace करे की नहीं करे and such decision is is taken on the basis of incremental incremental या दखना हम इंक्रीमेंटल से कोश्चन कर रहा है इंक्रीमेंटल कैश फ्लोस इंक्रीमेंटल कैश फ्लोस कि अजी हो गया है सबका और मेरे ही हल से अब सारे बच्चे आ चुके होगे ये रोज Shake चंद्रकांत का कहना है कि सर terminal value पे tax वाला concept एक बार बता दीजिय dud है कि यार ये टर्मीनल value में कभी tax लेते हो कभी tax नहीं लेते हो वाजह क्या है मतलब सर कभी आप selvest value after tax ले लेते हो कभी selvest value में आप tax कमा मानिस नहीं करते हो taught ठीक है चंद्रकांत, यह मैं आपको पक्का बताऊंगा, चलो जी, हो चुका है, यस, अब हम कर रहे हैं, रिप्लेसमेंट में ही एक कॉंसेप्ट है, आप्टीमॉम, और रिप्लेसमेंट साइक, आप्टीमम रिप्लेसमेंट साइक, नितियन अभी हमने कुछ भी नहीं पढ़ा है, हम लोगों ने बस थोड़ी बहुत बाते लिखी, कल की बात लिखी है, तो कुछ नहीं, चार लाईन ही लिखा है, बड़ी मुस्किल, चलो जी, आप्टीमम रिप्लेसमेंट साइक, बोल तो या आप्टीमल रिप्लेसमेंट साइक, बोल दीजे, कोई फर्क नहीं पढ़ता, अब समझने की कोशिश करते कि हम क्या पढ़ हैं, अभी ऐसे कोई नोट से नहीं बना रहा हूँ, अभी बस मेरी बात सुनना, मैं सोच रहा हूँ, क्यों ना कार खरीदा आजाएं, ये लो, पटा फट से आप फोटो ले लीजे एक बार इसकी, और बाद में आप नोटिंग कर लेना, या नहीं भी लोगे, तो बस इतना लिखा यार, दो लाइन ही है, और दो लाइन ही है, ठीक है नेतिन, ठीक है सर, ठीक है जी, अब मैं क्या सोच रहा हूँ यार, कार खरीदा जाएं, ठीक है सर, आप भी सोचोंगे, पक्का डिसाइट तो करना ही है, यार, सीए बनने के बाद, अब कार का क्या है यार, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा, वो न ऐसा करते है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, कि एक बार कार खरीदना है सर, एक बार कार खरीद लिया, उसके बाद हम आड़ दस साल तो देखेंगे नहीं, मतलब कम से कम पास साल तक तो दूसरी कार का अच्छा, मतलब एक बार कार खरीदा आपने, और पास साल लाइफ है तो पूरे पास साल तक उसी कार को यूच करेंगे, पूरे पास साल तक, या यह समलो, पूरे छे साल लाइफ है तो छे साल तक यूच करेंगे, अच्छा, एक साथ पैसा जाएगा, टेंशन ही खतम, और एक बार कार खरीदिये, छे साल तक फुरसत, तो और एक और भी है, और एक तरीका, मुझे बताना किसमे ज्यादा फायदा है, बस आपसे जितना भी नॉलिज है, उससे आपसे बता दे ना बाकी कोई दिक्कत ने, एक डिसीजन ये है कि एक बार कार खरीदिये, छे साल तक फ् फिर कार खरीदा फिर दो साल बाद बेश दिया मालनो मुझे छे साल तक ही कार की जरुरत है दो अप्शन है हर दो दो साल में चैंज करूं कार या फिर एक ही बार खरीदे छे साल तक फ्री क्या लगता है क्या ज्यादा अच्छा अप्शन होगा हमारे हाँ जी कुछ खर्चे भी हो सकते हैं थोड़ा सोचते ना यार क्या हो सकता सोचोगे तो बाद बन जाएगी हमारे पास दो अप्शन है एक बार कार खरीदा दिए एक बार ले लीजिए मौझ ही मौझ है रनिंग कॉस्ट बेसिस एक बार अगर मैं कार ले लेता हूं सोचते थोड़ा सा ठीक है सर खर्च लगेगा जो भी लगना है हाँ वेजनती एन पीवी के मैंटनेंस है बहुत सारी चीज़ है और यह आपने सोच लिया बिल्गुल सहीं बोल रहा हूं मैं ऐसे यह डिपेंड उन कॉस्ट बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करता है पर मैंने कहां कि मेरे पास एक ऑप्शन है कि हर दो-दो इयर में हर टू-टू इयर में कार चेंज कर लिया जाए यह एक ही बार खरीद के काम तो थोड़ा इसके विसे में सोचते है इसके विसे में सोचते है एक ही बार कार खरीद में के विसे में सोचते है अगर आप एक ही बार कार खरीदते हो तो कार धीरे धीरे ओल्ड होते जाएगी मानते हो सर यस तो मानते हो तो सिर्फ सर मैंटरनेस का खर्चा भी तो बढ़ेगा आप क्यों भूल गया इस बात को विल्गोस है और और कुछ बाकी है BMW हो गया बाकी थीक है जी ठीक है अभी concept पेचाते maintenance का खर्चा है per annum basis पे अगर मैं एक बार खरीद के 6 साल तक सोचू तो हर साल maintenance का खर्चा है कुछ running cost हो सकता है और सुनो और एक बात है salvage भी तो एक बड़ी चीज है क्योंकि यार इस car को आज खरीदोगे और सिधा 6 साल बाद बेचोगे सिधा 6 एर बात तो यार क्या मिलेगा इसका salvage कुछ नहीं जबकि अगर मैं हर 2-2 साल में खरीदता हूँ आज खरीदा दो साल चलाए तो maintenance उतना लगेगा नहीं और दो साल बाद बीचूँगा तो ज़्यादा कब बिकेगा हाँ सर फिर खरीदा नहीं वाव सर मज़ा जाएगा maintenance score are very lower than purchasing cost हाँ यही सब तो नितिन हम लोगों को यही सब डिसाइट करना है और एक तरीका है ना और एक तरीका है एक काम करो ना सर हर 3-3 साल में हर 3-3 साल में दो बार खरीदी कुछ बोलते सर ऐसा करो ना यार हर साल खरीदो एक बार चलाया दो बार चलाया तीन बार चलाया फिर बेचा फिर यह काम भी कितना अच्छा लग रहा है इट मींज सर हर साल रिप्लेस करो, हर साल रिप्लेस करते रही है, दूसरा हर दो-दो साल में रिप्लेस करते रही है, तीसरा हर तीन-तीन साल में रिप्लेस करते रही है, और चौथा एग बार खरीता बात कता है, सबसे इसको बोलते हैं, रिप्लेस्मेंट साइक, सबसे अच् तो चले देखें सर लिखवाओगे कि अभी कुछ नहीं लिखवाओंगा पहले करेंगे कोशन कोई एक्जामपल नहीं है पहले हम कोशन बनाने जा रहा है आ जाए पहत्रिन टूटल मिलाकर कितने कोशन से टूटल मिलाकर चार कोशन सम लोगों को बनाने हैं और चार में से सब सबसे बड़ा कोश्चन मैंने उठा रखा है सबसे बड़ा अच्छा सब इससे बड़ी कोश्चन नहीं है optimum replacement cycle के अच्छा एक बात और बता दू प्रेजन्टेशन का हाँ का सुभानसू का क्यानाइट सा टी वाइके 6 एंक्यो सुभानसू टी वाइके 26 सौरी टी वाइके 26 हा बच्चो मेरी बात समझ में आ रही है अब सुनना मेरी बात हा अब सुनोगे मेरी बात यहां से हमको काम कैसे करना है टोटल मिलाकर optimum replacement cycle के चार कोश्चन से है और खांस बात यह है कि दो कोश्चन हम करेंगे दो कोश्चन मैं आपको होंबग दूँगा और चारो ही कोश्चन एक ही फॉर्मेट से हो सकते अच्छा और ICAI का प्रेजेंटेशन हमारा प्रेजेंटेशन ज्यादा अच्छा रहेगा इंच्छीट के प्रेजेंटेशन से और अधिकतर वो भी वही फॉलो कर रहा है यह मतलब हम भी वही फॉलो कर रहे है जो वह फॉलो कर रहे है ठीक है सर तो एक काम करते है एक ही फॉर्मेट रखते हैं और एक ही फॉर्मेट में एक कोश्चन करेंगे दो question करेंगे और दो question के बात please class के बीच में class के बीच में ये message नहीं आने चाहिए चलो कोई बाद में मैं पढ़ रहा हूँ question लिखा machine used on a production line must be replaced at least every four years कोई machine है और use हो रही है on a production line must be replaced at least हर चार-चार साल में किसी भी हालत में हमको replace करना पड़ेगा हर चार-चार साल में हमको machinery replace करना पड़ेगा अब आगे बढ़ाओ मैं question क्या लिखा हुआ है cost incurred to run the machine according to its age it means यार question बस ये गह रहा है कि सर हमको maximum ये जो machine है ये चार साल से ज़्यादा चल ही नहीं सकते अब चाहो तो पूरे चार साल चलाईए चाहो तो हर साल replace किजिए चाहे तो हर दो-दो साल में replace करजिए चाहो तो हर तीन-तीन साल में replace करते जाईए इस तरह से काम कर सकते देखते हैं अगर machine खरीदोगे तो आज कितने की पड़ेगी पढ़ेगी 60,000 ठीके जब अब जब आपने 60,000 की खरीदिया और अगर आप 4 साल तक चलाते हो तो maintenance का भी खर्चा है 16,000, 18,000, 3rd year और चलाओगे तो सर धीरे-धीरे maintenance का cost बढ़ रहा है और repair कितना है, 0 है, 4000 है, 8,000 और 16,000, repairs इसके अलावा scrap value 32 है, 24 है, 16, इसा repair का खर्चा, पहले साल repair का खर्चा नहीं है पर repair का खर्चा भी धीरे-धीरे बढ़ रहा है और scrap value कितना scrap value है, 32, it means पहले साल, एक ही साल चला के हम base देंगे तो 32,000 की BK की machine अगर मैं कहता हूँ, नहीं नहीं, दो साल चलाता हूँ और फिर बेचूंगा, तो बोले 24 की BK केगी मतलब जितना खीचोगे, उतना कम मिलेगा आपको future replacement will be identical machine with the same cost, क्या कहना चाहता है, कोई बता सकता है, क्या इस line का मतलब future replacement will be with identical machine with same cost, क्या कहना चाहता है, सर फटा फट से मुझे answer दीचिए, future replacement will be identical machine with same cost, हाँ, बात यही बोल रहा है, कि सर देखो अभी तो 60,000 की machine है, आप एक साल चलाओगे, और फिर base दोगे, और उस साल, second year में जब खरीदने जाओगे, तो बले वो भी 60,000 की ही तूसरी एसिट के लाइफ जो है, हाँ, मैं आप से बोल रहा हूँ, अभी ऐसा लग रहा ना, अभी आपको भी लग रहा होगे, सर, कार आप हर साल चैंज कर रहे हो है, तो आज तो कार आपको 60,000 की मिल गई, जब अगले साल, मान लो एक साल में बेज दिया, जब second year बेच खरीदने जाओगे, तो भी 60,000 की मिल गई, future replacement will be identical machine with the same cost revenue is unaffected by the age of the machine, ठीक है, revenue में ignoring inflation and taxes, वाउ, determine the optimum replacement cycle, present value factor 15% की सब से, ये आपको 4 digit तक लेना हाँ, same machine, same cost के साथ ही replace होगा, यश, नहीं बोल रहे हो, बस मैं अगर इसको simple language में बोलूँ, तो भी 2 साल बाद भी car खरीदने जाओगे, तो आपको 60,000 की ही मिलेगी, तीन साल बाद भी खरीदने जाओगे, तो 60,000 की चलो जी, अब actual में decision क्या लेना है हम लोग, optimum ये बोला है न, determine the optimum replacement cycle, बोल क्या रहा है, decision क्या लेना है, बस इतना बता दो, आखिर क्या decide करना, optimum replacement cycle, क्या चक्कर है वाई, भी, सर वो ये बोल रहा है, optimum replacement cycle का, मतलब best क्या है हमारे लेना, हर साल चेंच करना है मशीन को, कि हर 2-2 साल में change करना है, कि हर 3-3 साल में change करना है, कि हर 4-4 साल में change करना है, जिसमें हमारा पैसा कम लगेगा, वो हमारे लेना बैस्ट होगे, ठीक है, श्टाठ करे है, यस, अब सवाल बस बहुत सारे तरीके, सवाल है प्रेजिंटेशन का, आउट फ्लो जिस पे कम आएगा, उस पे हम रिप्लेस करें, तो हम निकालने जा रहे हैं, कैलकुलेटिशन और प्रेजेंट वैल्य और कैस आउट फ्लो, हाँ, मांसी, सही है, कि जितने में जादा फायदा होगा, जिसमें कम पैसा लगीगा, वो हमारे लिए जादा है, तो अब हम श्टार्ट कर रहा है, फॉरमेट कोई भी उप्टिमम रिप्लेसमेंट का कोशिन किजिए, फॉरमेट सेम ही रहेगा, अच्छा, तो सब फॉरमेट बनाई किया, चलो बनाते हैं, मेरे साथ साथ इसी format में question बनाओगे तो फायदे में रहोगे मैं seriously बताओ statement showing pvco present value cash out तर टार्गेट ऐसा है सुनोगे ध्यान से टार्गेट ये है कि ये question आप मेरे साथ बनाओगे मतलब मैं समझाओंगा अच्छे से next question है आप अकेले करना मैं अकेले करूँगा देखेंगे कौन पहले बनाता है ठीक है और उसके बाद दो question home बख रहे इसलिए इस question को ध्यान से करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है column पहले मत खीचना पहले देख लेना अच्छे से पहले देख ले रहा है उसके बाद column खीच होगे line तो हम बनाती नहीं है हाँ हमारे पास 4 decision है हाँ धन्स? हाँ हाँ कि दो लुव चाहरू मैंने पहली कहना अपने आप मत बनाना सर इससे अच्छा प्रेजेंटिशन नहीं हो सकता बहुत सारे जो सजिस्टिड में ऐसे प्रेजेंटिशन की ओके सर अब लिख ले कि क्या क्या चीज मांग रहा है सबसे पहले एर और फिर प्रेजेंट वेली फैक्टर यह तो कोई दिक्कत नहीं था यार हाँ सर एक येर का कॉलम होता था एक प्रेजेंट वेली फैक्टर होता था अब येर डिसीजन क्या है हर साल रिप्लेस करें रिप्लेस एवरी येर replace every 2 years, replace every 3 years, replace every 4 years, इसी बात, बस वो ही तो है, जैसी यह होता था, machine A, machine B, तो इस बार machine A और machine B नहीं है, machine A, B, C, D, चार DC जाने तो, चार की सबसे, replace every year, replace every 2 years, replace in every 3 years, replace in every 4 years, सर, हमारी copy में, register में जगा नहीं है, register थोड़ा बड़ा वाला खरी थी है, replace every year, और यहां क्या जाएगा, every 2 years, हर 2-2 साल में replace करना है, और सर, every 3 years, और every 4 years, और सर, किसके अलावा क्या क्या आएगा, इसके अलावा, यह तो आपको पता है, amount, present value, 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 खत्म, हाँ, vertical बना लो, बहुत प्यार से बनाओ question, क्योंकि इस question, अगर यह बनाना, तो आने वाले 4 question ऐसा लगेगा, हलवा, आपके language में, मैं भी बिगड गया हूँ, या मैं भी क्या बोल रहा हूँ, लेकिन seriously बोल रहा हूँ, आने वाले questions बहुत easy लगेगे, बह संगती का सर है एक्षुनी, चला, यह आप ही से सिखा है हाँ, संगत का सर है, आप ही से यह छोड़ो ना यार, चलो भाई, जल्दी से बनाओ, तो हम लोग आगे चले, जल्दी से बनाईए, प्लीज, और एक बार बन जाए, तो confirm करना, तो मैं अब फिर रीट करके पढ़ना, हम बनाना श्टार्ट करें, बहुत को सीखा है और बहुत को सीखना है आप लोगों से मुझे, ठीक है, ठीक यू अमित, चलो जी, अब सुनोगे बच्चो सुनोगे, सुनोगे, अब काम कर रहा है, चलो यार, खरीदते हैं, कार खरीदते हैं, सुचेंगे एक साल की दो साल की तीन साल या चार साल पर खरीदे होगे, तो आज खरीदना तो पड़ेगा, एक बार खरीद लेते हैं, फिर सुचेंगे एक साल चलाए तो क्या होगा, दो साल चलाए तो क्या होगा, तीन साल चलाए तो क्या होगा, तो चलो, तो सबसे पहले कोश्ट अप मशीन कोश्ट सर कब लगेगा जीरो वन और कितने की आएगी आज खरीदोगे तो 60,000 तो सर 60,000 60,000 60,000 60,000 3,000 60,000 और 60,000 और 60,000 इट मिन्स आपका डिसीजन कुछ भी क्यों ना हो चाहे आप एक साल के लिए रख रहे हो चाहे आप टू इयर्स के लिए चाहे आप त्री इयर्स के लिए आज तो भई कार खरीदना है जो अभी हो मशीन खरीदना है और वो हमारी 60,000 ये मैंटनेंस का खर्चा है 16,000 अब मुझे आपके साथ की जरूरत है बस अब मैं यहां लिख रहा हूँ मैंटनेंस ये भी ये भी कैश आउटलो ही है कौनसी इयर में एक्सपेंसिस होने वाले हैं मैंटनेंस के तर फर्स्ट इयर में होने वाले और फर्स्ट इयर का क्या फैक्टर दिया हुआ है येस फैक्टर कितना दिया हुआ है पॉइंट एट सिक्स नाइन सिक्स एट सिक्स नाइन सिक्स कोश्चन सिम्पल सा अगर कार में एक साल बाद ही एक साल बाद ही बेचने वाला हुँ तो क्या मैंटनेंस का खर्चा आएगा या नहीं आएगा सोच समझकर जवाब देना मैंटनेंस कब करवाया जा रहा है सबसे इंपोर्टन बात यह पहला कोश्चन यह है कि अगर मैं पहले ही साल के एंड में हाँ बात उतनी सी है ना बात यह है मैं इस मेटर पर बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ जो बात कर रहा हूँ अभी मैं बहुत आगी तक नहीं गया मैं सिर्व बात कर रहा हूँ 16,000 की 16,000 का खर्च आएगा की नहीं आएगा बस अगर मैं 1st year में ही car replace कर रहा हूँ 1st year चलाऊंगा car और 1st year के end में बेज दूँगा तो बताओं maintenance का खर्चा इस में इस option में आएगा की नहीं आएगा Yes या No जल्द इस आंसर चाहिए मश्र आएगा कितना आएगा सर 16,000 अब सुनो कुछ बच्छों का क्या कहना था मेरी बात समझाओ कियों से question करने के चकर में हूँ कुछ बच्छों का ये कहना था सर 1st year में हमने आज car खरीदा हाँ सुनोगे मेरी बात हमने आज चार खरीदा ठीक है सर आज कार खरीदा जब आपने आज कार खरीदा तो सर फर्स्ट येर के एंड में हमको बेचना है ऐसी भी तो क्या कार का हम मैंटरनेंस करवा कर बेचेंगे उनका ये कहना था, कुछ बच्चों का ये कहना था सर अजीब सी बात नहीं कर रहा है मतलब यार आज हमने 60,000 की कार खरीदा ठीक है, खूब चलाया येर एंड आया, येर एंड में मैंटरनेंस का खर्चा है और मैंटरनेंस करवाएंगे और उसके बाद कार बेचेंगे, अजीब सी बात है जब बेचना है तो ऐसी बेच दो यार, मैंटरनेंस क्यों करवा रहा है ठीक है, ऐसा भी सोच रहा है सोचते हैं बच्चे, बस मैं आपसे बहुत सारी चीज़े डिसकर्शन करना चाहता हूँ बस एक बात, एक बात मुझे आंसर देना, एक चीज़ का सुन लो बिच्चे, सुन लो ध्यांस सर, वैल्यू एडिशन के लिए विजन्ती का ये कहना है कि सर, सुनो न, अगर आप ऐसी कार गंदी सी किसी को दिखाओगे तो वो कम्मे खरी देगा, पर अच्छी नई कार बिल्कुल फ्रेस लिखेगी, तो सायद हो सकता, ज्यादा कीमत दे दे हाँ, निशिता आप कभी ये कहना कि सर, मैंटरनेस करवाएंगे तो थोड़ी अच्छी कार दिखेंगी, तो चलो थोड़ी महगी बिख जाएगी हाँ, अमेरत, यही तो बात है, मैं जो बोलने जा रहा था बिटे, बात ऐसी है, कि ये होता है जीरो पिरियट और ये होता है वन ये है जीरो पिरियट और ये है वन अब सुनोगे, सुनोगे ध्यान से, मैंटरनेस यहां नहीं होता है, एक्छॉल में अब एक बार बताओ आप CFAT निकालते हो और CFAT कैसे निकालते हो सर sales साल भर में जो होता हुआ उसमें से खर्चे वर्चे माइनस करके हाँ सर हम CFAT निकालते हैं जब आप CFAT निकालते हो तो आप यहां वाला factor यूज करते हो year end का तो इसका मतलब यार क्या year end में sales होता है मैं जो भी product बना रहा हूँ कि हमें सीधा last में बेचता होगा year end में नहीं सर बेचते तो हो आप पूरे साल भर बेचते तो हम पूरे साल भर लेकिन क्योंकि यार calculation में बड़ी दिक्कत हो जाएगी अगर हम हर दिन का factor लेंगे या हर मन् तो होता क्या है कि हम साल भर बेचते लेकिन factor सिर्फ लास्ट का लेते क्योंकि हमारे पास कोई option नहीं है इसलिए मैं बोल रहा हूँ जब आपने कार यहां खरीदा ना तो maintenance actual में यहां नहीं है maintenance है during the year पर आप year end का factor उठाते है वैसे ही आप यहां वही चीज़ यहां maintenance के वि कार बेच रहे है बिल्कुल सहीं ऐसा हो सकता कि सर maintenance करवा के कार बेचेंगे तो सहीं कीमत मिल जाएगी में भी agree हूँ लेकिन actual में logic यह है बाकी हमें first year में maintenance लेना है तो 16,000 into 8696 तो सर यह आ गया one three nine one four मैं fraction को ignore कर रहा हूँ तर क्यों जगा नहीं है यार fraction भी अगर मैं लिखूंगा तो भी तो हो गयगा यहां आएगा की नहीं आएगा जल्दी से जावब दो one three nine one four one three nine one four सही है इशा देविंदर लेकिन अब सहचो अगर मैं दो साल के लिए रखता हूँ यह आएगा सर अगर आप दो साल के लिए है तो फिर तो कोई सोच ही नहीं है यार first year में तो आपको maintenance करवाना ही पड़ेगा यह और उतने ही आएगा खाजबत है 16,000 one three nine one four और 16,000 one three nine one four और 16,000 one three nine one four जी यहाँ तक किसी को कोई doubt है नहीं सर यहाँ तक किसी को कोई doubt नहीं चाहे आप एक साल के लिए रखो चाहे दो साल चाहे third year चाहे first year में तो आपको maintenance करवाना ही करवाना अब बात करते है 18,000 सुनो हम साथ में लिख रहे हैं हम अलग अलग निखिल लिखेंगे अब भाई साब अगर आप कार एक साल से जादा रखोगे न अगर आप कार एक साल से जादा रखोगे तो सुनो के ध्यान से maintenance तो रहे गई रहेगा साथ में repair भी करवाना पड़ेगा तो सर अब जुगाड करो कुछ अब मैं जुगाड देखो कैसे कर रहा हूँ फैक्टर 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 है सर 0.7561 7561 हाँ प्लस करके कर रहे हैं हम लोग वह ज्यादा अच्छा न यह तो फिर तो यार हमारा फॉर्मेट इतना लंबा हो जाता बड़ा सा करते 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 ठक जाते तो maintenance and repair साथ में ले लिए अगर मैं पहले ही साल बेज देता हूं तो second year का tension नहीं maintenance को हम cumulative ले सकते कि नहीं 16,000 और 18,000 जो maintenance का कोई भी काले लो यह first year में खर्च है और यह second year में तोला 18 और 4 कितना होता है 18 plus 4 18 plus 4 तो total हो गया 22,000 तो यहां तो नहीं आएगा यहां आएगा 22,000 यहां आएगा 22,000 और यहां आएगा 22,000 और यहां आएगा 22,000 तो 22,000 2.7561 तो सर यह हो गए 16634 16634 1663 1663 सर थर्ड यर थर्ड यर थर्ड यर में फैक्टर है 0.6575 0.6575 और कितने खर्च सर है 20,000 20,000 प्लस 8,000 थर्ड यर में तो यहर फर्श्ट यर में बेज देंगे तो काम खतम सेकेंड यर में बेज देंगे तो भी काम खतम लेकिन अगर तीन साल तक रखोगे सर तो फिर खर्च तो करना होगा कितना करना हो 28,000 और यहां भी थर्ड यर में आएगा 20 28,000 x 0.6575 18,410 और 18,410 ठीक ओके ओके और सर अगर हम लोग 0.5718 अगर कार हम चार साल तक रखेंगे ना सर जी तो फिर तो बरबाद हो जाएगे प्लीज मुझे पता नहीं क्यों ऐसा सक हो रहा है जिसके पास 20,000 ही है अगर किसी की भी पास हो तो प्लीज एक बार कंफर्म करो हाला कि कोई फर्क नहीं पड़ता हम 20,000 से भी कोश्चन बना सकते है पर ठीक है ICAI के पुरा accurate answer match हो जाए तो मज़ा जा है सवाल बस यह है मुझे यह बताना जो भी इंस्टिट्यूट का AFM का study mat चेक कर रहा है वो यह 20,000 है मुझे थोड़ा सा शक हो रहा हूँ मेरे पास है नहीं है बुक SM आप एक बार चेक करके बता दीजिए क्या यह 20,000 ही है न किशन थैंक्यू 20,000 ही है तो फिर 20,000 प्लस 16,000 हैंके सुभान सू 20,000 ही है तो 20 प्लस 16 टूटल कितना हो गया तर 36,000 तो 36,000 तो 36,000 इंटू 0.5718 तो यागे 20,0585 ठीक है इशा विजनती सबका ठीक है तो जीरो पाइव एट पाइफ ठीक है यहां तक हो गया बहुत अच्छे गया सर कोई दिक्कत नहीं है आराम से चले अब आगे सुनोगे सर ठीक है ये अगर हम हर साल चेंज करते तो ये सिर्फ एक साल का इतना ही दूसरे साल का आएगा इतना ही खर्चा 30 साल का इतने खर्चा 4 साल का वो मैं आपको समझाऊँगा सर इस क्रैब वैल्यू भी तो बाकी है न सर इस क्रैब वैल्यू भी तो लेना पड़ेगा और ये मेरा पैसा जा रहा है और सैल्वेज पैसा आएगा हाँ सर तो यहाँ सैल्वेज ले ले किया मैं फर्ष्ट इयर में भी बेच सकता हूँ 0.8696 और फर्ष्ट इयर में कितने की बिकेगी 32 था हो इसको ब्रैकेट में दिखाऊंगा तो चल जाएगा ना 32,000 x 0.8696 तो सर यह आ गया है 27 827 ठीक है अगर मैं सेकेंड ही दो साल तक रखता हूँ तो सेकेंड यर में बेचूंगा फिर और सेकेंड यर का फैक्टर कितना है सेकेंड यर का फैक्टर 0.7561 तो वो कितने की बिकेगी सर फिर अगर मैं हम दो साल तक रखते हैं मशिनरी को तो 24,000 और 24,000 into 20870 वाव सर्फ मज़ा आ गया थर्ड यर अगर हम मशिन तीन साल तक रखते हैं तो सब फिर तो 16 मतलब धीरे धीरे वैल्यू कम हो रही है हाँ जी फैक्टर मुझे बताओंगे सर फैक्टर आ रहा है 0.6575 नहीं या नहीं है और सर कितने की बेच रहे हैं अब थर्ड यर में 16,000 और 16th सर गलत है मेरा गलत हो गया है क्या 24,000 से ही तो है यार 24,000 into 0.7561 तो हो सरी तो यह आया था 18146 ठीक है ठीक है ठीक है अभी ठीक है वही 16,000 into 16,000 into 0.6575 तो यह सर आ गया है लास्ट में 10 0.520 एंड लास्ट पूर्थ यर में वेचेंगे सर तो फूर्थ यर में कितने की विकेगी फूर्थ यर में 8,000 की विकेगी और फूर्थ यर का फैक्टर क्या है 0.5718 8,000 4, 5, 7, 4 कनिस्क का है प्रशांद का 4, 5, 7, 4 सभी का ठीक है अब क्या करना है सर पूर्थ यर में ईशा शाही है 4, 5, 7, 4, 4, 5, 7 पर सभी का अब सर करना क्या है कुछ नहीं करना है भाई टूटल मारना खताम कोश्चन ये कोश्चन 16 मार्श का आया करता था 16 नंबर वाउ सर माय नहीं रखता अब सर टूटल कौन सा वाला मारना है सुनना इचे वाला नहीं करना टूटल क्या मारना टूटल मालू में कौन सा वाला मालू मालू मारना है ठीक है ठीक है सर कर लेंगे छोड़ो सर इस पर चलो फटा-फट से बताते जाना मैं यहां लिख रहा हूँ मैं लिख रहा हूँ टोटा प्रजेंट वैल्यू आप कैसा यह जो इसका टूटल कितना आ रहा यह आ रहा 60,000 प्लस 13914-27827 हाँ बिल्गुल सर 60 नमास का आया पर यार 46087 ठीक है विजनती 46087 पहला आ गया अगर मैं दो साल के लिए रखूं तो कितना खर्चा है दो साल के लिए इसका टूटल बताऊगे यह वाला टूटल 4546087 हाँ वो तो फ़स्ट वाल आ गया दो साल अच्छा सभी का आ गया था 46087 और 60,000 प्लस 13914 प्लस 16634-18146 तो सर यह आ रहा है 72402 थैंक यू अच्छा थर्ड वाला भी मैं टॉटल मार लूँ किया यस थर्ड वाला कितना आ रहा है इश्या 98438 98438 बिल्कुल सहीं अगर मैं चार साल तक रखूं तो 124969 ठीक है सभी का गया 124969 अब दिक्कत क्या है मालूब है एक भर दिक्कत है यह तो पागलपन है कि हम इसका comparison कर सकते कैसे comparison कर सकते तो समझ के बताना यह जो expenses है यह कितने साल के हैं सर एक ही साल का है यह जो expenses यह तो एक ही साल का है यह expenses कितने साल के है तीन साल का उटख़़व है और यह चार साल का उटख़़व है तो क्या life अलग-अलग है हाँ आप comparison कर ही नहीं सकते तो करना क्या पड़ेगा हमें equivalent करना पड़ेगा कल किसी दो मुझसे पूछा था कि sir equivalent कर क्यों हो रहे हो तो कैसे comparison करोगे यार आप खुछ सोच की बता एक का एक ही साल का case outlook है और ये चार साल का case outlook है तो यार दोनों में comparable नहीं है तो हमको दोनों को बराबर करना पड़ेगा इसका भी annual निकालना पड़ेगा और इसका भी annual निकालना पड़ेगा और divide किस से करेंगे तो divide हम करते है present value annuity factor से ये तो आप भी जानते हों यहीं कर लेज़े तो present value annuity factor से divide करेंगे और पहले साल का present value annuity factor है 0.8696 तूसरे साल का आजएगा 0.8696 0.7561 तो ultimately हम future value निकाल रहा है क्या पैसा समझ लीची 1.6257 plus 0.6575 तो यह आगे 2.2832 डीची 0.718 2.855 क्याति व्यूइ लीच कि डीच अब निकाल लें तो सर अब क्या आएगा अब आएगा एक्विवेलेंट एनवल पी वी सी ओ हर साल का एक्सपेंस एनवल एक्सपेंस तो सर 46087 डिवाइड बाइप पॉइंट 8696 तो आगया पहला 52998 तो पीस 52998 तेकन वाला करते हैं 72402 डिवाइड बाइ 1.6257 सरी आगया रूपीस 44536 हाँ जी सही है 44536 अगे 98438 डिवाइड बाइ 2.2832 सरी आगया 43114 ठीक है 124969 डिवाइड बाइ 2.855 तो सरी आगया 43772 और इसमें सबसे कम कौन सा वाला दिख रहा है जल्दी से बोलो ये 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 भी हर साल का ये भी हर साल का ये भी हर साल का अगर हम एक-एक साल में गाड़ी चैंज करें या दो-दो साल में या तीन-तीन साल में या चार साल साल सर थ्री येर्स बैष्ट सबसे कम कौश्ट आ रहा है येस तो optimal replacement cycle is 3 years U2 दो वार, पी वी सी ओ, हर तीन तीन साल में हमको, रिप्लेस करना चाहिए, मशिन चाहिए, ठीक है, ये था ओप्टिमम रिप्लेसमेंट साइक, हाँ जी इस टाइब के कोश्चन बिल्गो सालधानी से करना ही पड़ेगा, सहीं बोल रहे हैं, पर एक बात है, अनिक्वल लाइफ में रोभन सिर्फ अनिक्वल लाइफ में नहीं करते हैं, दो कंडिशन होती हैं अगर देखा जाए, हम एजमिशन ले लेते हैं, रोभन का कहना कि सर हम एक्विवेलेंट एन्वल एन्पीवी या पीवी सीओ, शिर्फ अनिक्वल लाइफ में ही करते हैं क्या, या फिर मैंने कहा दो कंडिशन हैं, अब दो कंडिशन क्या है सुनोगे दियां से, एक तो है अनिक्वल लाइफ में मैं कर ही क्यों रहा हूँ, उसकी वज़ा है मैं क्यों एक्वल कर रहा हूँ, मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं यहां डिसिजन लेता हूँ, तो यह कैसा उटलो, एक साल का है, यह दो साल का है, यह तीन साल का है, यह चार साल का है, और मैं कहता हूँ, या सबसे कमवला अच्छा, तो उसे साबसे मैं 4, 6, 0, 8, 7 पर फाइनल कर लेता हूँ, पर यार आप कैसे के लिए, दूसरी और वज़ा यह तब ही करना होता है, जब यह रिपीट नेचर के हैं, मतलब अभी एक साल फिर आगे, और एक साल फिर आगे, इस बार बार वो चीजे रिपीट होती है, इस वज़ा से मुझे एक्क्यूवेलेंट करना पड़ता है, बाकि और भी मैं आपक इक्क्यूवेलेंट कर लेंगे, लेकिन उसके अलावा और एक कंडिशन साथ में है, वो साथ में जो है ना, वो हम देखते हैं नहीं, वो एजियूम कर लेते हैं, वो मैं समझाओंगा, एक कोशन मैं समझाओंगा, अभी टारगेट क्या है, सुनो, अभी टारगेट है कि एक question उठा रहा है अकेले अकेले बना रहा है मैं अकेले बनाऊंगा आप अकेले बना देखते है कौन पहले बना लेता है इस रोड़ो competition है वो आप का आपस में नहीं है वो competition मेरे साथ question में रीट करूंगा ठीक आजाते है सर homework, homework के लिए मैंने निकाल के रखा है homework के लिए मैंने निकाल के रखा है ठीक तो question number 12 कोई मुझे ये बता दे कि TY के कौन सा यार उसमें मुझे ज़्यादा मज़ा आता है लिखने में actually मेरे पास है नहीं है न यार study mat तो sir ये है TY के study mat का अच्छा IC AI का illustration number 13 है चलो TY के लिखना गलत बात हो गई तो ये है illustration number 13 खेर जो भी हूँ हमें तो बनाना है यार institute का एक भी question मैं नहीं छड़ूआँगा मुझे तो सब करवा चलो जी तयार है पढ़ते है x limited taxi operator है और cost है 4 लाग ठीक है भाई useful life है तीन ही साल है भाई useful life तीन साल है मतलब याँ taxi खरीदोगे तो तीन साल चलाएगे उससे ज़्यादा चली नहीं सकते और taxi operating cost for each of three years and service value at the end of each year दे रखा है एक ही हर साल चलाते जाओ हर साल बेशते जाएगे तो operating cost आएगा 180 और sell value यह पहली साल बेचोगे तो 280 या तो हर दो-दो साल में replace करते 210 और 230 पका ना यह बड़ेगा यह कम होगा ठीक है सर अर हर तीन-तीन साल में तो यह और बड़ेगा यह और कम हो जाएगा optimum replacement period और 10% है page number 18 है और कोई homework नहीं homework दे रहा हूँ अपना-पना करते अपना-पना आप लोग पहले ही start कर रहे हो तो यह cheating है CDC बात है कर दिया होगा line-way तो खिच लिया होगा बहुत intelligent बच्ची हो ना गलत बात है कहा गया यह भी चालू करते हैं अभी तो कोई message भी नहीं करीगा ना ठीक statement showing calculation of पी वी सी यो एक दो तिन एक दो तिन एक एक है सर एक और यह हो गया दो और यह हो गया तीन चोटा हो गया है कि तीन अब बड़ा बड़ा देख और ऐसा column आजगा और एक तो यह column आजएगा और एक तो यह column ठीक है अगर मैं कर रहा हूँ replace this this every year और यहां क्या एगा every two years और यहां एगा every three years नहीं यह column तो नहीं आजएगा और इसको दो पार्ट में बाढ़ देगा और यहां जाएगा यहार a present value factor कितना पर्संट इसे तन पर्संट इसे तन पर्संट amount and value and value amount present value प्रशांद कह रहा है कि sir please कोई है जो send कर सकता कोश्चन कोई नहीं करने वाला है सब कोश्चन मना रहा है स्वार्थी जमाना है प्रशांद स्वार्थी लोग तो sir cost zero well अच्छा thank you sir कितना कितना है 4,00,00,00,00,00 4,00,00 4,00,00 4,00,00 और 4,00,00 और क्या है sir operating cost ले लिए 10,000,00,00,00,00 1,000,00,00 1,000,00,00 और 1,000,000 1,000,0002.909 163 163 163 173 0.5, 0.1000. 0.826 दोलक्त, 0.823, like this, 173460, 163570, 0, 3rd year, 0.754, 238, थाज, तर यह आगया, 1, 6, 8, इतना ही तुआ, तर यह जो यह, 1st year, 0.9, 2,80,000, सरी आगे 254520 निशान्त का अंसर आगया है कि सर हर दू-दू साल में रिप्लेस करना चाहिए निशान्त मैं बहुत ही पीछे चल रहा हूं आप थे मैं पहुचता हूँ वहां तक पहुचता हूँ तू लेग 30 थाऊच्छ निशान्त 1 8 9 रमpoint 1,0068 1,26 164 तो यह जो णियस दnya P,V,C तो का अंसर आ गया है नहीं सबसे पीछे कैसे हो गया है हद हो नहीं हो गई आ रही है कोई बात नहीं होता है कभी ना कभी तो मिलोगे आग प्लस आओ सीजकी दो माननल만लो मिलो नहीं वार कोई लॉ पर याग let's 1 जाओ स हो पाज वजे हो टो मैं वार में थांगा सेटेनी तो कि réalité नहीं हो घान रहकर पीछ सेंना रहकर पीछिंडाशी ने दूबलो उगा है प्रेंक्यू मेरा साथ देने के लिए 4,00, plus 1,6,3,6,2,0, plus 1,7,3,4,6,2,0, plus 1,8, minus 1,2, 1,8, 6,5, थैंक्यू किशन, इतनी इंसल्ट, इवाइड बाइ प्रेंड वेल्यू अफैनुटि वेल्यू अफैनुटि वेल्यू अफैनुटि वेल्यू अफैनुटि वेल्यू इसका जाएगा 0.909, or 909, 909, plus 0.826, तो यह आगे 1.735, plus 0.751, तो यह आगे से 2.486, तो सर्फ फाइनली आगया, equivalent annual PV 309100 divided by 0.909, so यह रगे 3,4 00 4,4 5,470 divided by 54 2 divided by 0.7, यह रगे 3,470, 3,1, 5 3,3,1 3,1 3,1, 8,9 6,5,0 divided by 2.8 3,1, 7 6,3,1 3,1, 7 6,3,1 3,4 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 प्रमल में थी सपीस ली पर हो». जब टेस्ट पीपर आपका लूं जब आपका टेस्ट लूं तो बुक का एक भी कोशिन ना दूं। वाँ. मतलब सारे फिगर्स रखने करके दूं। बिल्गों से मुझसे calculation mistake हो जाती पर आप मेरे साथ में तो आप कोई दिक्कत ने तो सुनो मेरा क्या target है मेरा ये target है कि मैं जो taste paper लूँ आप से taste paper उसमें जो आपकी doubts आ रहे ना सर हमको जो है present value factor तीन decimal places तक लेना है कि चार तक लेना है अकसर जितने भी questions दिये है सिर्फ इसी chapter की मैं बात कर नहीं कर रहा हूं पहले हम चार तक वैसे तो चार तक जादा अच्छा था पर मैं जब देख रहा हूं module new study mat आया है तो उसमें तीन डिजिट ले लेता है चल जाता है और अधिकतर questions में उन्होंने point के बाद तीन decimal places तक काम किया है तो ठीक है यार चल जाएगा हम तीन तक लेंगे क्योंकि आप भी देख रहे हो question वो तीन decimal places तक लेता है अगर आप four तक लेते हो तो कोई अच्छी बात है और minor अगर problem है कोई थोड़ा सा calculation में इधर उधर होत है मैं paper जब check करता हूं ना मुझे और एक गलती समझ में आई आई आपकी वो यहां लिखकर छोड़ देते है और बोलता है जो paper चेक कर रहा हो खुद ही लिख ले कि कौन सा अच्छा खुद ही decide कर ले भाई मैं क्यों decide करूं यार यहां लिखकर बताना चाहिए आपको कि कौ खतम पाकी आप जानो की कौन सा अच्छा तो please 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 लिख लिया करो कि यार रिप्लेस ऑप्तिमम रिप्लेस्मेंट साइकल हमारा टू यर्स है ठीक हाँ conclusion लिखना है आपको लिख लोगे conclusion यस चलो एक homework दे दू हाँ सर टार्गेट हुआ था कि सर दो question हमने बनाना था class में यस तभी का हो गया ना बच्छो हाँ सर हो गया question number 10 आपके लिए homework है question number 10 homework है अगर मैं इस question को पढ़ देता हूं तो कोई फिर मतलब ही ने निकला खुद से पढ़िये और खुद से कोशिश कीजिए कि कैसे होगा एक बात तो आपके की format तो हम उसी से करने वाले तो हमारा attention नहीं है format वही रहेगा हाँ वो लोग भी वैसे ही आपको number देते है तो question number 10 आपके लिए homework रहेगा आप खुद से करने जा रहा हो question number 10 question number 8 हम अभी बना रहा है बहुत अच्छा question है question number 8 यह optimal replacement cycle का question नहीं है यह proper replacement का question है replacement अभी करे या फिर बाद में करे अच्छा question है ICAI का TYK 25 तो यह जो है मैं लिख लेता हूँ यह भी हमारे institute का question है TYK एक बाद discuss करते हैं बहुत सारे doubts आएगे इस question में मैं जानता हूँ आएगी और आएगे तो मैं discuss करूँगा सर इंटर जैसा लग रहा है हाँ see इंटर जैसा ही है कुछ मतलब आज कल और Friday और Saturday तक हूँ मज़ ले लो उसके बाद तो भई पोर्टफोलियो स्टार्ट हो जाएगा Monday से तो पूरा खिल खतम हो जाएगा सब कुछ कुछ और ही कहानी चलेगी फिर तो कोशन नमबर एट कोशन नमबर एट बना रहा है एक बाद पढ़ते हैं कि कैसे करना है कोशन एक बार मेरे साथ साथ पढ़ना है अच्छा कोशन है लिखा company Y is operating an elderly machine that is expected to produce a net cash inflow 40,000 in coming year तर है क्या बूले एक old machine है old machine और ऐसा है कि old machine से cash flow आएगा 40,000 in coming year and 40,000 in next year फीक है मतलब first year में भी 40,000 आएगा और second year में भी 40,000 आएगा सुभान सुका कहना कि portfolio में कितनी classes लगेगी मैं एक बार क्योंकि new भी चीजे आई है portfolio में portfolio management में थोड़ी बहुत new चीजे आई है एक बार calculation करके आपको बता दूगा कितनी classes तो old machine जो है उससे CFEAT आया मैं question read कर रहा हूँ CFEAT अगर हम old machine को ही चलाते है तो first year में CFEAT आएगा 60,000 और second year में CFEAT आएगा 40,000 sorry 40,000 old machine को आज अगर बेज देते हो old machine को आज बेज देते हो तो 80,000 रुपए मिलेगा आज बेज देते हैं ठीक है sir sir अगर हम आज नहीं बेजते है एक साल चलाते है डिपेंड करता है सुब मैं आपको reply करूँगा पक्का आज ही बता दूगा आप बिल्कुल sir मंडे से डाई गंडे की class yes पोटफोलियो के रहेगी पोटफोलियो तो हमको ज़्यादा किछना क्या ये question करे हाँ sir मैं कह रहा हूँ कि मेरे पास already old machine है अगर मैं old machine ही चलाता हूँ तो first year में आएगा 40,000 और second year में आएगा 40,000 और मैं कहता हूँ कि चलो यार एक काम करते है न यार एक साल चला कर ही बेज देंगे it means अभी बेज देते है अभी तो भले अभी बेचोगे तो 80,000 की बिग जाएगी machine अभी बेचोगे और अगर एक साल रुक कर बेचोगे तो machine जो है वो 70,000 की बिगेगी the machine can be replaced now with new machine 1,50,000 वोले new machine खरीदोगे तो 1,50,000 की आएगी but is much more efficient and will provide cash inflow 80,000 a year for 3 years चीक है आगे बड़े मेरे ख्याल से question समझ में आ रहा है के नहीं आ रहा मैं खुद नहीं जानता हूँ पर एक बार आगे बढ़ते तो है देखते तो है क्या है company Y wants to know whether it should replace the equipment now or wait a year with a clear understanding that new machine is the best of the available alternatives and that in turn be replaced at optimal point ignore tax, opportunity cost of capital 10% or advice dana with reason Jesus क्या मांगा जारा है क्या पूछा क्या जारा है actual में हम से decision क्या लेना decision क्या लेना یہ समझ में आ गया न है कि decision क्या लेना हम तो बना लेंगे एक बर ये समझ में जाए कि कर decision । go go हाँ अभी रिप्लेस करें या एक साल बाद रिप्लेस करें डिसीजन यह है हाँ इश्या बिल्कुल सही अभी रिप्लेस किया जाए या एक साल बाद रिप्लेस किया जाए मुद्दे की बात यह बग्य और कुछ नहीं ठीक है सर तो start करें क्या yes हमें start कर हमें क्या निकालना है क्या CFAT दिया है yes अगर CFAT दिया हुआ है तो हम लोगों को NPV निकालना होगा अगर CF cash outflow के basis पर decision नहीं लेना है क्योंकि CFAT दिया cash outflow दिया तो हमें NPV के basis पर ही decision देना होगा ठीक है सर तो हम लोग इस start कर रहे है table सर जो हम बनाएंगे कैसे वही format है format हम मैं change करूंगा ही नहीं उसी format मैं काम करूंगा झाल decision हमारे पस दो टाइप के एक साल बात रिप्लेश किया जाए या अभी रिप्लेश किया पस कि दो decision है इस बार here present value factor 10 percent replace now or replace at the end of one year replace in one year लिख सकते हुँ ठीक हे चल जा है replace in one year amount present value amount और present value amount present value amount present value वाउ सर ये format fix है क्या हा ना भाई ये ही तो फायदा है एक format बनाया replacement पूरा खतम कर दिया याद है कैसी करते थे सर हाँ सर याद है एक तो हमके लिखते थे cash outflow और फिर लिखते थे cash inflow तो पहले मैं cash outflow लिख रहा हूँ cash outflow cash outflow cost of new machine zero 1,50,000 1,50,000 1 909 1,36,350 किसी को कोई problem तो नहीं है अभी तक आज replace करेंगे तो आज पैसा जाएगा new machine आज खरीद होगे एक साल बाद replace करोगे तो new machine एक साल बाद खरीद होगे तो सर इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें तो कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए sell of old machine sir net यहीं से कर सकते थे कि कर सकते थे sir zero period में one tax का चक्कर है नहीं है यह ना हाँ sir तो आज अगर machine बेचोगे तो हमारा 80,000 कभी कियेगा yes sir तो यहां से 80,000 minus होगा minus 80,000 और first year में point nine zero nine और sir यहां कितने का 70,000 तो 70,000 into point nine zero nine तो यहां गया है six three six three zero ठीक है तो कतम करें इस बात को यहां गया है मेरा cash how close total of a cash out one sir यह तो 70,000 हो गया one three six three five zero minus six three six three zero तो यहां किया सर seven two seven two seven two zero ठीक है सर seven two seven two zero यहां तक तो बहुत अच्छा अच्छा गया है कोई दिक्कत नहीं अब क्या कर ले अब कर रहे cash inflow क्या मेंगे क्या? आपको लूँójा और कैश इंफ्लोस में PFAT पर्स्टियर में पर्स्टियर में ने सीधा लिखते हैं ना सर इस मसीन में आएगा 1,2,3 और सर फैक्टर लेते 10 पर्स्टियर का 3 साल का 1 डिवाइब 1.10123 लिटी तो सर ये लेते 2.487 हाँ मैं PV AF ले रहा और अगर न्यू मेशिन आज ही खरीदोगे तो लिखा है कि 80,000 आएगा तीन साल तक तो सर ये आ गया 1,9,8 9,6,0 आज यहां तक हो गया है क्या एक बार मुझे बताओ क्या ये चीजे जो मैंने लिखवाया हूँ वो समझ में आ गया है किशन का कहना ये सर नोट कर लिया है और भी मुझे बता दो मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर हम आज न्यू मेशिन खरीदते हैं आज ही खरीद लेते हैं तो तीन साल तक आएगा और तीन साल तक आएगा 80,000, 80,000, 80,000 अब प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर है क्योंकि तीनो साल का 80,000, 80,000, 80,000 है तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर है 2.487 मुल्टिप्लाई कर दिया टैंशल खतम हो गए सर लेकिन सेलवेज पर कोई बात नहीं मैंने क्या किया मैंने कहा है चलो हम निकालते थे ना याद है यार एक हम incremental cash outflow निकालते थे सर ये जो सैल हो रहा है अनका कहना है कि सर आप यहाँ plus भी तो कर सकते थे हाँ कर सकता था पर चलो ठीक है ना मैंने वही adjust कर दिया एक ही बात थे चाहो तो inflow में यहाँ डाल सकते हो या तो फिर यहीं यहीं net कर सकते हो क्योंकि net हमारी आदत हो गई थी इस अब मेरी बास सुनोगे चाहन से कुछ कहूं तो मुझे लगता भटक ना जाओ आप पहले कोशन बना लेते हैं पहले कोशन बना लेते हैं ठीक है सर यहाँ तक कोई दिक्कत ने यह काम हो चुका है पर अगर हम एक साल बाद रिप्लेस करते हैं एक साल बाद तो न्यू मसीन से जो 80 था उजण आएगा बस ध्याहाँ से समझा अगर सर मैं एक साल बाद रिप्लेस करता हूँ तो new machine से जो CF80 आएगा वो कौन कौन से year में आएगा क्योंकि तीन ही जाल लाइफ है तर फिर से समझाओ अगर मैं इस साल replace नहीं करता मैं एक साल बाद replace करता हूँ तो new machine से जो CF80 आएगा वो second year में आएगा third year में आएगा और fourth year में आएगा हाँ मैं क्या बोलने जा रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से समझना अगर मैं new machine से new machine से second year third year, fourth year बिल्कुल सही hundred percent अगर हम new machine खरीदते है तो CF80 second year में आएगा third year में आएगा fourth year में है, hundred percent पक्का है पर यार पहले से भी तो machine है first year में जो old machine है उसका भी तो cash flow आने वाला है उसको कैसे बोल सकते है it means first year में 0.909 और मैं कह रहा हूँ कि यहां 40,000 तो आने वाला है 36360 ठीक है यार 40,000 तो आएगा ना यार first year का या सर्फ़र्ष्ट यार का 40,000 आएगा और 2, 3, 4 2, 3, 4 और वो आएगा हर साल 80,000 1 divided 1.10 equal to equal to M plus equal to M plus plus M plus सर्फ़र्ष्ट यार कहे 2.261 सर्फ मज़ा आगया यार इस question में तो अभी मज़ा नहीं आए अभी मज़ा आएगा अभी में question पूछने वाला हूँ 80,000 into 2.261 सर्फ़र्ष्ट या आगया 1, 8, 0 8, 8, 0 2.261 2, 3, 4 1, 9, 8, 9, 6, 0 3, 6, 3, 6, 0 1, 8, 0, 8 2, 1, 7 4, 0 क्या आगयाly P NPB आगया E minus A 198, 9, 6, 0 minus 70,000 तो सरी आगया 1, 2, 8 60 144 520 इसन मुझसे गल्दी हो गई थी 2, 3, 4 हाँ सुबेंदु मैंने ठीक कर लिया मुझसे गल्दी हो गई थी 2, 3, 4 ठीक कैसर अमित मैं इसी मेटर पर बात करने वालू अभी मैं मुझे इस कोशन पर बहुत सारी बाते करनी है ऐसा नहीं कि कोशन खतम हो गया कोशन पर बहुत कुछ बात करनी हाँ मित बस वही मैं आपको समझा रहा हूँ अभी बहुत सारी बाते करनी इस कोशन पर एक्वेविलेंट आएगा कि नहीं आएगा कि ये सही है कि नहीं है बहुत सारी बात करनी है अंसर तो विल्कुल सही है कि सर एक साल में हमें आज रिप्लेस करनी के पेक्चा एक साल बाद रिप्लेस करना चाहिए क्योंकि NPV हायर है ये भी मैं लिख देता हूँ सर इक्विविलेंट क्यों मैं बात कर रहा हूँ यह मैं पहले लिख देता हूँ ठीक है सर ठीक है रहा हूँ ऩो फ्टेब फॉबन की पहां है ते फिर भी टॉरलन मगेशन शुलाव इंग चेरव चुछ तो अबिसे प्राव भी चाहि वेसंद तो प्रावद प्रावच टूरूर को ट्रावच चाहिए प्रावंस, तो लोजक कि यॉडिक नरिफिस जाता है। ये लु़िक ए लॉजकी छिए due to higher and pay replace after one year त्याहिए है the second option is better हाँ जी अब मेरी बात सुनोगे अगर आपने note कर लिया हो तो मैं कुछ कहने जा रहा हूँ मुझे आपका साथ चाहिए अगर लिखना बंद कर दो तो फिर मैं आगे बढ़ू हाँ निशीता हो चुका है आपका भी हो चुका है और सभी लोगों का शुभांशू अगेरा सब का हो चुका है शुभांशू ठीक है जी अब धियान से समझना मैं कुछ पूछने जा रहा हूँ मुकुन्व सुभांशू ठीक है जी अब सुनोगे मेरी बास सुनोगे चलो जी हाँ जी सुनोगे बिट्टे सुनोगे पहला कोश्चन क्या है सबसे इंपॉर्टन कोश्चन है कि इस कोश्चन ये ये जो सॉल किया है मैंने एक किस के हिसाब से है तो इसमें मेरी गलती नहीं है ये पूरा की पूरा जो सॉलूशन है ये S पर I-C-A-I S पर I-C-A और मैंने जो सॉल करवा रखा है वो I-C-A-I के हिसाब से ही करवा रखा है तो अगर मैं कहूं कि ये कोश्चन से मैं पूरी तरह से खुश नहीं हूँ सॉलूशन से जी हाँ मैं पूरी तरह से खुश नहीं हूँ इसकी बहुत सारी वज़ा है ये जो निकाला है आपने ये जो निकाला है इसका नाम हमने कुछ लिखा था मुझे आपका साथ चाहिए है ये जो cost of new machine minus sale of old machine कुछ निकालते थे उसको हम कुछ बोलते थे और उसको बोलते थे याद करो replacement कल हमने श्टार्ट किया था तो उसको हम कुछ बोला करते थे और उसको बोला करते थे सर रहम incremental cash outflow याद है incremental cash outflow हाँ सर incremental cash outflow बलते थे बिलकुल सरे incremental cash outflow और मैं तो भूली गए ना कही कोई optimal replacement का question नहीं है यह सिर्फ है कि यार replace करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए तो इसको बलते हैं incremental cash outflow ठीके सर याद आ रहा याद आ रहा और फिर नीचे लिखते थे cash in flow नहीं लिखते थे हम लिखते थे incremental cash in flow और फिर मैंने कहा था अगर हम old machine नहीं चलाते तो क्या था अगर हम new machine चलाते तो क्या था और उन दोनों की बीच का difference लेते थे जिसको बलते थे incremental cash in flow agree अगर मैं बिलकुल बारी क्यों में जाऊ तो आप भी समझदार हो बिलकुल बारी क्यों में जाऊ अगर मैं आज ही अगर मैं old machine ही चलाता तो sir old machine ही चलाता तो 40,000 आता और 40,000 आता अगर मैं old machine ही चला रहा था तो first year में 40,000 आ रहा था और second year में 40,000 आ रहा था और third year में तो 0 आ रहा था पर जब हमने new machine लिया जब हमने new लिया और आज ही replace कर दिया तो बोलो कितना आ रहा है सर 80,000 आ रहा है और 80,000 आ रहा है ठीक है तो उसके हिसाब से अगर मुझे increment cash flow निकालना होता तो यार incremental cash flow तो वाकई में आता 40,000 40,000 और 80,000 नहीं लोजिकली अगर मैं देखूं तो लोजिकली यह है यार ऐसे ही तो करते आ रहा है हम लोग ऐसे ही तो करते हम लोग पर प्रॉब्लम क्या है सर incremental के बिसिस पर आंसर देना चाहिए था यास सही है हमें आंसर ऐसे निकालना था और लोजिकली भी है क्यार एक्स्ट्रा कितना लग रहा हम तो वही तो किये ना यहां हमने क्या किया यहां हमने वही किया है हमने लोजिकली incremental cash outflow निकाला है तो लिखना भी चाहिए था incremental cash in flow पर हमने किसे हैं सहब से कर दिया हमने कर दिया कि ठीक है भी अगर आज replace करे तो इतना आएगा और एक साल बाद replace करे तो इतना आएगा और सुनो आपको करना भी ऐसे ही है करना भी ऐसे ही है ये कोशन आज का नहीं है जब आपने C.A. स्टार्ट नहीं किया था ना तब का कोशन है और तब से आज तक ICA ने इसमें कुछ चेंज नहीं कि तो सर और ज़्यादा बाते मत करो क्योंकि जब करना ऐसे है और हमने कर लिया था तो ये जबर्दस्ती का आप बिल्कुल टैंसन क्यों दे रहा है हमको अच्छा खासा तो सीख लिया था और ये आप बीच में आप हमको पागल बना रहा है प्लीज सर ये बात मत किया करो बाद में आप मुझसे पूछोगे ना अच्छा खासा हो गया दिल खुश हो गया तो प्लीज मत बताओ सर प्लीज हम सुन नहीं नहीं चाहते है ठीक क्योंकि more study more confusion exam में ऐसे ही करके आना exam में ऐसे ही करना ठीक दिया हाँ question बाद में message करेंगे तो ऐसा नहीं में reply no study or no confusion बात सही हो रहते है हाँ निशान में पढ़ लिया था आपका message लेकिन निशान पता है दिक्कत क्या होती अगर मैं यहीं यह बात छेड़ देता न तो यह question हो यह नहीं पाता इसलिए मैंने आपके message पर ध्यानी नहीं दिया मैंने चोड़ो जी पहले बना लेते फिर बात करेंगे और क्योंकि यह exam में हमको ऐसी बनाना है तो हम इसी matter पर बात करेंगे ठीक है अब और एक message था अंस का उनका यह कहना है कि सर और एक बात है और एक बात है सुनो वो बात भी करेंगे कि सर यह देखो ना सर यह वैसे NPV जो निकला है वो तो टूटल चार साल का है आप खुश सोचो आपने 40,000 भी तो consider किया ना हाँ तो सर यह जो NPV है यह तो है चार साल का हाँ बोलो हाँ सर और सर यह NPV ध्यान से देखोगे तो यह NPV तो तीन साल का है यह NPV है तीन साल का यह NPV है चार साल का तो आप कैसे comparison कर सकते हो सर यह बताइए एक तीन साल का एक चार साल का तो आप कैसे comparison करो तो उनका कहना है कि सर इस बेसिस पे डिसिजन नहीं होना चाहिए हमें एक्विवेलेंट निकालना चाहिए और डिसिजन देना चाहिए क्या आप लोग इस बास से एग्री हो या नहीं क्या हो गया है सब चले गए क्या हां सर बात तो सहीं बहुत है मैं भी होना चाहिए था इक्विलेंट इस्ट्यूट ने नहीं किया और उनकी पीसे सोच कुछ और थी अब सर एक्ष्वल में इक्विलेंट कब करते हैं मैं आपको बतारा नहीं आई सी एई को मेल कितना भी कर दो भई कितना भी जमाना हो गया यह कोशन है आप नहीं समझ रह कोशिशन है तो सवाली पैदनी होता तब से लेके आज तक कभी कोई चेंज नहीं हुए इस ठीक पर एक बात मैं आपको समझानी के कोशिश करूं मुझे सर और कोई कोशिशन बनाओगे क्या जो बच्चे सोच रहे कि अभी और भी कोई कुछ कुछ होने वाला है क्लासिस अभ शाली बनाओगे कि अ घर नहीं होुए और भी कि अभी कि आपट थीक तक कुछ हो याज ही जर भी कर दो वाला है कि जर दो कोशिशन पने ढाला हुए झालमाणी तक कर दो मिझे सक बादगे कि रहा हुए झाले हुए चाहार हुए छो जी थोड़ी सी बारिक्या समझाने कि जो मिटिंग यार संडे को तो फाइनल है ना यार हमारा टेस्ट भी रहेगा जो मिटिंग टेस्ट का तो पता नहीं पर जो मिटिंग तो पक्का है हाजी अब सुनोगे बहुत बारीक बात कर रहा हूँ बिलकुल ध्यान से धिल पाउद धिल भाउ नहीं तो याद ही कर लेंगे बिलकुल ध्यान से मेरी बात समझना तयार हूँ यस सर यार मेना प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूँ ठीक है सर बस दो मिनट में अगर बात समझ में आगी तो बहुत अच्छी बात है ठीक है सर आप प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूँ अब प्रोजेक्ट में जब मैं पैसा लगा रहा हूँ तो मेरे पास दो आप्शन है या तो एक साल के लिए लगा सकता हूँ या तो मैं पाच साल के लिए लगा सकता हूं एक पाच साल का project है five years का और एक है one year का project अगर मैं एक साल के लिए project में पैसा लगाता हूं तो NPV आएगा 25,000 ठीक है पर अगर मैं उनी पैसो को मैं five years के लिए लगाता हूं तो NPV आएगा 70,000 बताइए मुझे क्या करना चाहिए मुझे वन येर के लिए पैसा लगाना चाहिए कि फाइव येर्स के लिए पैसा लगाना चाहिए जल्दी से आंसर चाहिए मुझे आंसर चाहिए फटा फट से कि वन येर के लिए पैसा लगाना चाहिए कि 5 years के लिए no doubt इसमें NPV ज़्यादा है इसमें NPV कम है प्रशांद का कहना सर्फ 5 साल के लिए लगाई है प्रीती का कहना equivalent करेंगे मांसी 1 year, मोना लिसा 1 year छीक है आपने कहा कि 1 year के लिए पैसा लगाना चाहिए, मैंने लगा दिया 1 year के लिए और आप ही गया कितना 25,000, ठीक है जेब मैं रख लिए, उसके बाद क्या करूँ उसके बाद एक साल हो गया 1 year का end, मैं कमा कर बैठ गया 25,000, उसके बाद क्या करूँ भई, बस equivalent की बात अभी मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ कि सर, एक साल आपने प्रोजेक्ट में पैसा लगाया, बहुत अच्छी बात है आपकी advice सुना, मैंने लगा दिया कमा भी लिया, मैंने 25,000 यह किसन यही तो assumption है, यही तो बस मैं यही सुनना चाहता था कि सर, हम एक assumption और लेते हैं, तभी equivalent लगाते हैं, कुछ बच्चे बोलते हैं न, सर, equivalent annual NPV क्यों लगाते हैं और कब लगाते हैं, बस यही सुनना हो एक तो वज़ा यह है कि life अलग अलग है हाँ, और दूसरा जो main वज़ा, equivalent भी क्यों करते हैं हम यह assume करते हैं, कि हम वापस फिर से project में invest करेंगे फिर एक साल हो जाएगा फिर project में invest करेंगे इस तरह से एक एक करके करेंगे और अगर मैं कह रहा हूँ कि हम वापस नहीं करने वाले हैं, कोई नहीं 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 प्रोजेक्ट नहीं में गह रहा हूँ कि बस एक साल एक साल या पाज साल, इसको मैं वापस repeat नहीं करने वाला हूँ कोई repeat नहीं होगा, जो होगा वो final है, फिर क्या होगा अगर आप repeat नहीं करने वाले हो तिर एक साल, या तो पैसा मैं दे घर में रहेगा, that's it, अगर रिपीट नहीं हो रहा है, तो फिर पास साल, फिर हम equivalent annual NPV नहीं निकालेंगे, अगर रिपीट, रिपीटिटिव नैचर का नहीं है मेरा प्रोजेक्ट, तो equivalent annual NPV नहीं निकालेंगे, जो NPV दिया रहेगा, उसी के बिसिस पर डिस्जिजन दे, हाला कि हम हमेशा, हमेशा ये assume करते हैं, कि जो प्रोजेक्ट है, वो रिपीट होगा, simple सी बात है, reinvestment होगा, होगा, तो यहाँ अगर मैं देखूँ, तो मैं आप लोगों की बात से सहमत हूँ, मुझे equivalent करना चाहिए था, equivalent करना चाहिए था, क्योंकि हमेशा से हम करते हैं, life अलग-अलग होती है, तो equivalent करना चाहिए था, पर मेरा मानना है, कि ICAI ने यहाँ यह सोचा के होगा, मुझे नहीं मालम क्या सोचा है, यह जो है, यह repetitive nature का नहीं है, optimal replacement कर रहे थे हम, yes, ये बारी क्या समझ लिया है, हम यह वाला काम कर रहे थे, याद है, optimal replacement, yes, तो यहाँ repeat हो रहा था, हर एक-एक साल में, हर दो-दो साल में, हर तीन-तीन साल में repeat हो रहा था, चीज़े यहाँ repeat हो रही थी, लिकिन मैं कहा रहा हूँ कि जब हम यह project कर रहा है, तो हो सकता है कि institute का यह मानना कि repeat नहीं होगा, sir करना क्या है करना कुछ नहीं है equivalent नहीं करना है आपको ये question को ऐसे ही बनाना पड़ेगा इसमें मैं helpless हूँ और कुछ नहीं करना तो total मिलाकर आपको दो questions replacement के याद करने पड़ेगे यार इसको ऐसे ही बनाना है ठीक है हो जाएगा मैं फिर से बोल रहा हूँ total मिलाकर दो question आपको याद करने पड़ेगे icai ने गलत solve कर रखा तो हम कुछ नहीं कर सब्सक्राइब हाँ जी repetitive nature रोहन विलकुछ सही है reinvestment in same project वही मान के हम एक साल उसी वही मान के हम equivalent निकालते है सुप का कहना है सर आप बोल रहा है कि total मिलाकर दो question याद करने पड़ेगे replacement के एक question तो यह हो गया हाँ तो दूसरा question कहा है दूसरा question कल में करवाने वाला हो और यह वाला यह एंटर का question यह एंटर का question दूसरा question मैं कल करवाने वाला हो अच्छा वह अच्छा question है पर I.C.A.I.R. छोटी-छोटी गलतिया करता है क्या गर है दूसरा question अभी करवाया रही है दूसरा question तो कल करवाऊंगा ए भगवान कितनी बारी क्यों से मेरी बात पकड़ते हो यार विश्वास नहीं हो तर इसमें कुछ लिखवा दोगे क्या हाँ वो लिख लेंगे हम लोग अभी बस इसमें जो दो चीजे है पहला क्या चीज है पहला यह है कि हमने यहां incremental ने खेर वो चीज अभी भूल जाईए टेस्ट सर नेक्स संडे को हुआ वैसे ही मेरा करने का प्लानिंग है क्योंकि बच्चों का और भी फोन आया है कि सर थोड़ा सा प्लीज पोस्ट पोन कीजिए हमने अभी अभी श्टार्ट किया तो जो टेस्ट है वो थोड़ा सा रुक्के करेंगे next week करेंगे मैं लाज तो आज की क्लास खतम कर रहा है हम लोग एक कोश्चन होमवख है प्लीज टाइम निकाल लेना आज रात में और होमवख कर लेना है कोश्चन नमबर 10 होमवख है क्योंकि मैं मेरी क्लास नहीं है कोई दूसरी इसलिए कल मैं पूरा पक्का 9.30 तक क्लास रोंगा कल का टार्गेट है एक कोशन रिप्लेसमेंट का करना है और फिर तो कुछ बैचा ही नहीं फिर तो यार सिमुलेशन एक टॉपिक हो बच्चा और एक एजिस्टेट प्रेजेंट वाली बच्चा और हमारे पास दो दिन का टाइम है आराम से हो रहा है, रिलेक्स होकर हो रहा है ठीक है, थेंक्यू सो मच बाई बाई, गुड नाइट एजम्शन लिखवा दो एजम्शन में लिखवा दूँगा मुकुन मैं कल जो आउंगा ना सबसे पहला काम है लिखवाने वाला ही करूँगा क्योंकि सब बच्चे आते नहीं हम लिख लेते तो वो जो इस कोश्चन में मैंने एजम्शन ले रखा है ना कहां गया कि ये रिपीट एक्चुली ना वो जो एजम्शन है वो ICAI नहीं लिखा तो हमें अपने सब्दों में लिखना पड़ेगा एजम्शन इंस्टिउट ने कोई एजम्शन नहीं लिखा हुआ है तो वो मैं आते ही लिखवा दूँगा ठीक है कि मैंने क्या मान के काम किया गुड़नाइट वेजनती, गुड़नाइट सुभान सूँ बाई बाई